आज के इस चैप्टर में हम कवर करेंगे direct purchasing कैसे कराई जाती है थ्रू ए लिंक एंड उसके बाद सेकंड जो टॉपिक हम कवर कर लेंगे इसमें करेंगे multi-order. मान लीजिए मेरे पास multi-order है ये इस तरह का, एक तो हो गया direct purchasing मैंने आपको बता दी थ्रू लिंक से कैसे कराएंगे, एक ऑर्डर है पच्चीस हज़ार के आसपास का तो वो हो गया। सेकंड जो हम कवर करेंगे इसमें मान लीजिए मेरे पास ये पांच प्रोडक्ट का ऑर्डर है, multi-order है, इन सभी का मेरे को लिंक कैसे जनरेट करके देना है और जो सारे लिंक जनरेट करके दूं एक ही कार्ट में आए, मतलब एक ही बार में ये सारा ऑर्डर आ जाए मेरे पास, अलग अलग ना आए, इसको भी हम कवर करेंगे। तीसरा हो जाता है कि मान लीजिए मेरा कोई प्रोडक्ट है और उस प्रोडक्ट को किसी और ने पेयर कर लिया है तो उसका लिंक कैसे जनरेट करूं। तो सबसे पहले आप करना क्या है, जो भी आपके पास ऑर्डर हो ना उस ऑर्डर का आपको कुछ इस तरह का ना एक्सेल सीट बना लेना, जिसमें सीरियल नंबर, प्रोडक्ट नेम, आपने जो ऑफर प्राइस रखा हुआ है, ऑफर प्राइस कहाँ से उठाओगे, आपने जो अपने gem portal में ऑफर प्राइस ये वाला रखा हुआ है, इस वाली रो में के सारे ऑफर प्राइस उठा लोगे आप। उसके बाद क्या कहते हैं, आपकी जो आपको बायर ने क्वांटिटी ऑर्डर कर रखी है वो क्वांटिटी ऑर्डर का एक रो बना लोगे, उसमें क्वांटिटी डाल दोगे सारी, और यहाँ पे क्या क्या आपका टोटल प्राइस आ रहा है इन दोनों को गुणा कर दो, का फॉर्मूला लगा दोगे तो यहाँ पे टोटल आ जाएगा। उसके बाद इस वाली एक्सेल शीट में जो जो अपने लिंक बनेंगे यहाँ पे एक्सेल वो लिंक कॉपी करके हम डायरेक्टली बायर को ट्रांसफर कर देंगे, बायर वहाँ से हमें ऑर्डर कर लेगा इजीली, ना बायर को कंफ्यूजन होगी ना आपको कंफ्यूजन होगी। अभी क्या चलता है, व्हाट्सअप पे भेजते हो लिंक, उसमें कभी कभार क्या होता है व्हाट्सअप पे लिंक प्रॉपर वे में जाता नहीं है और ऑर्डर गलती से किसी और को चला जाता है, और सबसे ज़्यादा जो ऑर्डर किसी और को जाता है इस वाले केस में जाता है। हम लोग क्या करते हैं, कुछ देखते हैं नहीं, ये कंट्रोल करके नया टिप टैब खोला, अपने प्रोडक्ट का लिंक खोल लिया, यहाँ से लिंक कॉपी करके डायरेक्ट बायर को भेज देते हैं। हमें लगता है हमारे प्रोडक्ट है, बट यहाँ पे हम लोग चेक ही नहीं करते। तो इन चीज़ों को चेक करने के लिए हमारे पास ना दो चीज़ें मेन चीज़ होता है। आप तो एक तो अपने प्रोडक्ट को वेरीफाई करने के लिए सबसे पहले अपने लिंक ओपन करो, लिंक ओपन करने के बाद यहाँ पे मैच करो कि आपके पास स्टॉक में जो अवेलेबल क्वांटिटी है यहाँ पे उतनी ही अवेलेबल क्वांटिटी शो कर रहा है कि नहीं कर रहा है। उसके बाद मिनिमम क्वांटिटी आपने जो डाल रखा है मिनिमम क्वांटिटी उतनी शो कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो इसके लिए आप क्या करो, अपने ऑफर प्राइस का और अवेलेबल क्वांटिटी का एक कोड बना के रखो। कोड कैसे, जैसे कि मैंने मेरे प्रोडक्ट्स में देखोगे ना आप हर एक चीज़ में मैंने लास्ट में एटी नाइन हर एक के ऑफर प्राइस में रखा हुआ है, इसमें भी ऑफर एटी नाइन रखा हुआ है। इसका नया मैं इस लिंक खोल देता हूँ, इसमें भी मैंने एटी नाइन रखा हुआ है। ये देखिए यहाँ पे मैंने एटी नाइन, तो एटी नाइन एक ये कोड हो गया मेरा कि इससे वेरीफाई हो जाता है ये प्रोडक्ट जो है मेरा ही है। अपना एक पॉइंट पैसे में एक कोड बना के रखना चाहिए हमें। तो ये तो हो गया हमें अपने प्रोडक्ट्स को कैसे वेरीफाई करना है कि हमारा ही प्रोडक्ट है। अब लिंक बनाने की बात कर, लिंक बनाने में तो सिंपल ही क्या है आपका, देखिए ये वाला प्रोडक्ट है तो आप अपने कंप्यूटर का कंट्रोल का बटन दबा के रखिए और ये जो प्रोडक्ट का नाम आता है इसके ऊपर क्लिक कर दो, एक नया लिंक खुल जाएगा। और यहाँ पे देखो जो आपका ऑफर प्राइस है, क्या यहाँ पे भी वही ऑफर प्राइस आ रहा है? हाँ देखिए वो यहाँ पे भी वही ऑफर प्राइस आ रहा है। तो इसमें कुछ नहीं करना हमें, इसमें सिंपली ये वाला लिंक जो इस वाली रो पे आएंगे हम, इस वाले लिंक बस रो पे कुछ नहीं करना, आप माउस से इसके ऊपर क्लिक कर देना, ये ऑटोमेटिकली पूरा सिलेक्ट हो जाएगा। पूरा सिलेक्ट करके इस पे अपने कीबोर्ड से कंट्रोल सी का कमांड देना, कॉपी का कमांड, और अपने इस पे जो एक्सेल वाली शीट है इस पे आ जाना और यहाँ पे कंट्रोल वी का कमांड दे देना पेस्ट का। तो यहाँ से कॉपी पेस्ट हो गया, ये हमारा एक लिंक प्रिपेयर हो चुका है, रेडी हो गया है। तो ये लिंक हमारा हो गया एक। ये तो मैं सिंपल लिंक से बता रहा हूँ, अभी वो भी बताऊंगा कि मान लो किसी ने पेयर कर लिया तो भी हम कैसे अपना लिंक निकाले, ठीक है। तो इसी तरह आप एक दो तीन चार करके सबके लिंक निकाल लो, इनमें तो कुछ नहीं है। अब बात करते हैं एक जो हमारा प्रोडक्ट है, अब ये प्रोडक्ट हुआ हमारा डस्टर। अब इसका लिंक क्या हुआ है ना, किसी ने कॉपी कर लिया है, जिसकी वजह से कॉपी करने के बाद मार्केट में ये हमारा प्रोडक्ट हमें दिख नहीं रहा। तो अब इसका लिंक कैसे निकालना है ये केस देखते हैं। सबसे मेन टॉपिक हमारा ये है, इसको समझने वाली बात है। अब ये देखो, जैसे फ्लोर डस्टर किया, मेरा ऑफर प्राइस है उनतालीस पॉइंट नवासी, बट मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ तो रेट किसी और का आ रहा है। यहाँ पे हमने पेयर किया और हमसे पहले किसी ने सत्रह पचास पे पेयर कर दिया। अब इस वाले प्रोडक्ट को हम चेक करते हैं कि ये वाला हमारा मार्केट में शो कर रहा है। मार्केट में आए, मार्केट में आने के बाद हम इसको अपना प्रोडक्ट मार्केट ओपन किया, यहाँ पे हमने कैटेगरी सेलेक्ट की। कैटेगरी कॉपी करने के बाद यहाँ पे ध्यान रखना, कैटेगरी कॉपी कर ली। कैटेगरी कॉपी करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे सेलर रजिस्टर, ये जो दिख रहा है ना सेलर रजिस्टर्ड एड्रेस, इसमें आपको काम करना है। यहाँ पे आप क्या करो, अपने डिस्ट्रिक्ट का फिल्टर लगा दो। अपने डिस्ट्रिक्ट का लगाना है यहाँ पे आपको फिल्टर, ना कि बायर के डिस्ट्रिक्ट का। कहीं आप बायर के डिस्ट्रिक्ट का फिल्टर लगाओ, आपके अपने सेलर अकाउंट में जो ऑफिस लोकेशन वेरीफाई हुआ हुआ है और उसमें डिस्ट्रिक्ट क्या डाला है आपने, वो वाला डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे डालना है। तो मैं यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट डालता हूँ, जो भी मैंने अपना डिस्ट्रिक्ट डाला हुआ है हमारे सेलर अकाउंट में, और सर्च कर देता हूँ। देखो सर्च करते के साथ क्या हुआ, यहाँ पे ये मेरा वाला प्रोडक्ट शो कर गया। ऐसे नहीं करता, ऐसे मैं ढूंढता रह जाता और नहीं आता। जो ये वाला हमारा लिंक रेडी हुआ है, इस वाले लिंक को कॉपी करके दो बायर को, और इस वाले लिंक को कॉपी करके देने के बाद यहाँ पे पेस्ट कर दो, उसको बोलो ये वाला लिंक कॉपी कर लेगा। कॉपी करने के बाद अपने प्रोडक्ट की आप आइडेंटिफिकेशन बता दो कि यहाँ पे जो मेरा प्रोडक्ट है ये वाला दिखेगा इस रेट का, तो आप इसको ऐड टू कार्ट कर लेना। बायर इसको पे जाएगा और ऐड टू कार्ट करके देख लेगा। अभी बायर के अकाउंट पे भी हम ऐड टू कार्ट करके देखेंगे कि कैसे बायर के अकाउंट में ऐड टू कार्ट किया जाता है। अभी बायर के अकाउंट पे भी पूरा प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा मैं आपको। तो अब तो बात हो गया सारा, अब हम काम करके देख लेते हैं बायर के अकाउंट पे। सबसे पहले मैं दिखा दूं, अब देखो ये जो है ना बायर का अकाउंट है, ये मैं लॉगिन करके रखा हुआ हूँ। अब इसमें बायर के अकाउंट में हम मार्केट में आ गए। मार्केट में आने के बाद अब जो हमें अपने जो हमारी एक्सेल शीट है, वही एक्सेल शीट आप बायर को भेज देना, उससे बायर अपने सारे परचेजिंग कर लेगा। तो इसके लिए हमने क्या किया, सबसे पहला तो हमारा ये प्रोडक्ट था, इन सब में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जो दिक्कत वाली बात होगी सबसे लास्ट वाले में ही है, और उसी में ट्रिकी चीज़ आपको यूज़ भी करनी है। तो ये हमने कॉपी किया यहाँ से और बायर पोर्टल पे गए, यहाँ पे हमने मार्केट में आके यहाँ पे पेस्ट कर दिया। अब ये देखिए, अभी थोड़ी देर पहले ही जब हमने अपने पेन का रेट किया था तो यहाँ पे पेन का रेट क्या था हमारा, कुछ और था, उन्नीस रुपये अंठानवे पैसे। लेकिन अब यहाँ पे इसका रेट हमारा था बाईस रुपये समथिंग कुछ। मैं अपना देख लेता हूँ हमारे पेन का रेट क्या था। ये देखिए हमारे जो pen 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 marker pen है, इसका रेट है बाईस रुपये, लेकिन अब इसको भी किसी ने तुरंत इतनी सी देर में पेयर कॉपी कर लिया। तो अब इसके लिए भी हमें क्या करना पड़ेगा, अपना डिस्ट्रिक्ट मार्केट में जाके वही तरीका डिस्ट्रिक्ट वाला फिल्टर निकाल के रखना पड़ेगा। कॉपी हो जाते तो रेट एमआरपी, इसलिए मैंने कहा था हमेशा सोच समझ के कुछ ऐसा यूनिक रखो जिससे आपको पता चले कि आपका ही प्रोडक्ट है। यहाँ पे अब हमने ये डाल दिया और थोड़े से फिल्टर हम डालेंगे इसके, हम अपने मार्किंग पेन के, जिससे कि थोड़े प्रोडक्ट कम हो जाए। यहाँ पे ये है हमारा हाईलाइटर फाइव मीटर, ठीक है। इस पे हम आए मार्केट में आ गए, यहाँ पे प्रोडक्ट स्पेसिफिकेशन में टाइप में हो गया हमारा हाईलाइटर और इसका जो साइज है मैं मीटर्स में था हमारा फाइव मीटर ना, ये हमने लगा दिया ये फाइव मीटर का फिल्टर, ठीक है। तो फाइव मीटर का अब देखिए यहाँ पे एज इट इज़ हमारा प्रोडक्ट आया। तो इस यही प्रोडक्ट आने के बाद इसको या तो आप अपने मार्केट में भी कॉपी करोगे एज इट इज़ आपके पास ये चीज़ आएगा, बस आपके पास जो ऑप्शन नहीं आएगा सेलर अकाउंट पे ये नहीं आता, ऐड टू कार्ट और कंपेयर का ऑप्शन नहीं आता, नहीं तो सारी चीज़ें आती है। तो आप क्या करोगे, इसको सेलर अकाउंट पे भी आप काम करोगे तो इसी तरह अपने इस लिंक को कॉपी कर लोगे और कॉपी करने के बाद आप अपने एक्सेल शीट में पेस्ट कर लोगे, क्योंकि यहाँ पे आप जो हमारा प्रोडक्ट है किसी ने पेयर कर चुका है कोई। तो यहाँ इस वाले टाइम में मैं आया और अपने इस वाले जो नया लिंक है मेरा इसको पेस्ट कर लिया। तो सबसे बेस्ट तरीका यही होता है जो मैं आपको बता रहा हूँ ना, डिस्ट्रिक्ट लगा के फिर फिल्टर निकालना। इसमें as it is hundred percent sure है ऑर्डर जो है आप ही के पास आएगा और किसी और के पास नहीं जाएगा। तो इस तरह से ये पहला आइटम था हमारा। अब इसको हमने क्या किया, ऐड टू कार्ट कर लिया बायर ने। बायर ऐड टू कार्ट पे करेगा, direct purchase पे करेगा। direct purchase का मतलब बता दिया है ना, सबको समझ है कि अगर जब पच्चीस हज़ार तक की परचेजिंग होती है तब तो बायर है आपसे परचेजिंग इजीली कर लेता है, उसको एल वन कंपैरिजन की जरूरत नहीं होती, कुछ नहीं होती। जब पच्चीस हज़ार से लेके पाँच लाख तक का ऑर्डर वैल्यू होता है तो उसे एल वन कंपैरिजन बनाना होता है। direct purchasing तब भी कर सकता है, लेकिन उसमें L one comparison, L one comparison का मीन्स क्या होता है, बायर की डिमांड के अकॉर्डिंग मार्केट में जो सबसे सस्ता प्रोडक्ट सप्लायर होगा उसको सिस्टम एल वन दिखाएगा और बायर को उसी का प्रोडक्ट परचेज करना है। तो यहाँ पे हमने उत्तर प्रदेश सिलेक्ट कर लिया, अपनी क्वांटिटी डाल देगा बायर। क्वांटिटी हमारी कितनी थी ऑर्डर शीट के अकॉर्डिंग, यहाँ पे क्वांटिटी थी हमारी ऑर्डर शीट के अकॉर्डिंग पैंसठ। तो यहाँ पे अपनी क्वांटिटी डालेगा और ऐड टू कार्ट करेगा बायर। ऐड टू कार्ट किया, ऐड टू कार्ट करने के बाद क्या हुआ, यहाँ पे हमारा प्रोडक्ट ऐड टू कार्ट हो गया। पच्चीस हज़ार तक के ऑर्डर में बायर पे बाउंडेशन नहीं होती, वो ले सकता है विदाउट एल वन प्रोडक्ट को भी। लेकिन जब पच्चीस हज़ार से ऊपर होता है तो उसके लिए बायर उसी का प्रोडक्ट ले सकता है जिसका प्रोडक्ट यहाँ पे करंट एल वन आएगा, अदरवाइज वो किसी और का प्रोडक्ट वहाँ पे परचेज नहीं कर सकता। और लेकिन अभी अब इसी कार्ट में और भी प्रोडक्ट ऐड करके देखेंगे, क्योंकि स्टेशनरी में सबसे ज़्यादा होता है कि छोटे-छोटे ऑर्डर होते हैं और एक ही कार्ट में बायर कहता है मेरे को सारे प्रोडक्ट लेने हैं, तो multi order in one cart, यही चीज़ हम समझ। ये पहला प्रोडक्ट हो गया हमारा। अब सेकंड देख लेते हैं हम। सेकंड में भी ये लिंक लिया हमने और इस लिंक को हम फिर से कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद बायर के अकाउंट पे आए हम। बायर के अकाउंट पे आने के बाद यहाँ पे हम उसे पेस्ट करेंगे।
पेस्ट करने के बाद यहाँ पे अब देखो यहाँ जो है ना रेट आपको पंद्रह सौ कुछ दिखा रहा है, तो यहाँ पे कंफ्यूज मत होना, यहाँ पे एडिट कंसाइनी कर लेना और यहाँ से इसको रीसेट कर देना। तो यहाँ पे हमने अपने नोटपैड का जो लिंक था उसे कॉपी किया, कॉपी करने के बाद पेस्ट कर दिया। यहाँ पे अभी उस पहले क्या था, रेट ज़्यादा दिखा रहा था। रेट क्यों दिखा रहा था, जो हमने लास्ट टाइम क्वांटिटी डाली थी उस क्वांटिटी की वजह से दिखा रहा था। जैसे यहाँ पे पैंसठ डला हुआ था तो मैंने इसको क्या किया, रीसेट कर दिया। रीसेट करने के बाद एग्जैक्ट रेट आ गया। अभी इसमें तो हमारा सेम रेट आ रहा है तो इसको तो बायर थ्रू लिंक के थ्रू डायरेक्ट परचेजिंग कर लेगा, लेकिन जब सेम रेट नहीं आएगा, बायर को बताना है सेम रेट नहीं आएगा, तो हमें वो वाली ट्रिक यूज़ करनी है। एडमिनिस्ट्रेशन में जाके हमारे डिस्ट्रिक्ट का फिल्टर लगाना है, उसके बाद फिर जो हमारा रेट दिखेगा उस प्रोडक्ट को उसे बाय कर लेना है। अब ये तो सेम है, तो इसको यहाँ पे बायर बाय कर लेगा डायरेक्ट परचेजिंग। सेम वही ट्रिक, यहाँ पे अपनी क्वांटिटी डालेगा, क्वांटिटी दस का ऑर्डर है, यहाँ पे ऑर्डर शीट में दस की क्वांटिटी डालेगा, यहाँ पे दस की क्वांटिटी डाल दी, ये भी हमारा ऐड टू कार्ट हो गया। ये एक ही कार्ट में ऑर्डर बन रहा है, ये देखो ऑर्डर कार्ट की जो वैल्यू है बढ़ती जा रही है। अभी हम ये पूरा कार्ट बनाएंगे इस अमाउंट का, ठीक है। अब हमारा आ जाता है थर्ड आइटम, थर्ड में भी हम चेक कर लेंगे। थर्ड में भी यही किया हमने, मार्केट में उस लिंक को पेस्ट किया। लिंक को पेस्ट करने के बाद हम चेक कर लेंगे हमारा ऑफर प्राइस वगैरह मैच है कि नहीं है। यहाँ पे डोंट अलाउ किया हमने इसमें, और यहाँ पे जो है देखिए यहाँ पे बारह सौ नवासी और हमारा जो रेट था, रेट यहाँ पे बारह सौ नवासी पॉइंट नवासी, ठीक है। तो ये ठीक है, इसको भी हम क्या करेंगे, direct purchase करेंगे, ऐड टू कार्ट करेंगे। यहाँ पे बायर अपनी क्वांटिटी बताएगा कितनी थी, ग्यारह की। यहाँ पे क्वांटिटी डाला ग्यारह, ऐड टू कार्ट, ये भी हो गया ऐड टू कार्ट। हमारे तीन प्रोडक्ट हो गए ऐड टू कार्ट। अब हमको क्या करना है अपना और भी जो हमारे बाकी के हैं, अब इसमें एक लास्ट क्या रह गया हमारा, डस्टर रह गया, तो इसको कॉपी किया और यहाँ पे हमने इसको क्या किया, पेस्ट किया। क्यों इलाहाबाद में एक का जो रजिस्टर्ड डीलर है वो एक पोचा दे रहा है चौदह सौ रुपये का, और हम भी इलाहाबाद के रजिस्टर्ड डीलर है और हम इतने का दे रहे हैं। तो इसमें क्या करेगा बायर, सिंपली हमारे वाले प्रोडक्ट आ जाएगा उसके सामने, इसको ऐड टू कार्ट कर लेगा। यहाँ पे ऐड टू कार्ट करेगा, अपनी जो भी उसकी क्वांटिटी है क्वांटिटी मेंशन करेगा ऑर्डर शीट के अकॉर्डिंग, और यहाँ पे एंटर कर देगा। एंटर करते के साथ ये देखिए हमारा पूरा कार्ट रेडी हो गया, और यहाँ पे इक्कीस हज़ार सात सौ अठारह पॉइंट चौरासी, तो ये हमारा तो हो गया एक multi order in one cart. इसी तरह से आपको मान लीजिए कोई सिंगल सिंगल प्रोडक्ट के ऑर्डर करवाने हैं वो भी आप कर सकते हो। आप, आप कह रहे हो ऑर्डर तो मेरे यही सारे हैं, लेकिन वो इक्कीस हज़ार ना हो के जो ऑर्डर है मेरे ये है कितने, तैंतालीस हज़ार के, तो फिर कैसे करेंगे? तो उसके लिए क्या करना है आपको, आप क्या करोगे पच्चीस पच्चीस हज़ार के, ये ध्यान रखना, ये जो कार्ट की टोटल वैल्यू आ रही है ना, ऑर्डर वैल्यू ये वाली सब टोटल, ये पच्चीस हज़ार से ऊपर नहीं जाना चाहिए। तो जब तक पच्चीस हज़ार तक का वैल्यू आ रहा है, मतलब तीन चार प्रोडक्ट डाल के आप कर लो सेट, तीन से चार पच्चीस हज़ार तक के आ जाएंगे, तो उनका एक कार्ट बना दो। और उसके बाद क्या करो, बायर का अकाउंट पोर्टल जो है लॉग आउट करो।
लॉग आउट करने के बाद दोबारा से उसको लॉग इन करो। बायर के अकाउंट को लॉग आउट लॉग इन कर लेना। लॉग आउट लॉग इन करने से क्या होता है, हमारा एक नया कार्ड फिर से बनना शुरू हो जाता है। जैसे कि मैंने आपको बताया ऑर्डर शीट के अकॉर्डिंग यहाँ पे ये मेरा जो ऑर्डर वैल्यू ज़्यादा है। अब हम इसमें क्या कर लेते हैं, एक नया कार्ड फ्रेश बना के देख लेते हैं। अब इस वाले ऑर्डर को कैसे हम रेडी करेंगे। हमने ये तो देख लिया कि भैया पच्चीस हज़ार से नीचे का ऑर्डर था, इसको ईजिली से हमने एक कार्ट में बना दिया। अब ये पच्चीस हज़ार से ऊपर का ऑर्डर है हमारा इन्हीं सभी प्रोडक्ट का, तो इसको कैसे ऑर्डर बनाएंगे। इसके लिए मैं ये चीज़ तो मैंने आपको समझा दी कि एक ऑर्डर का जो वैल्यू है आपका कम होना चाहिए, एक कार्ट का वैल्यू पच्चीस हज़ार से ऊपर नहीं होना चाहिए। पच्चीस हज़ार से ऊपर होगा तो उसके लिए आपको एल वन कंपैरिजन करने पड़ेंगे। अभी जो हमने पिछले कार्ट बनाया वो मैं दिखा देता हूँ कहाँ रखा होगा। व्यू ऑल कार्ट पे जब बायर जाता है तो यहाँ पे दे देखिए पूरा मेरा कार्ट जो है यहाँ पे डला हुआ है। अब हम फ्रेश से दूसरा वाला ऑर्डर बनाएंगे। ये छोटा वाला तो हमने देख लिया, इक्कीस हज़ार सात सौ अट्ठारह चौरासी का बना के देखा, ये ईजिली बना, ठीक है। अब हम छोटा ऑर्डर एक बार और फिर से बना के देखते हैं। अब ये देखिए, ये तो मेरा छोटा वाला कार्ट था जो था, अब ये हमारा नीचे वाला। अब बड़े वाले कार्ट के लिए मैंने जैसे आपको समझाया, ये जो हमारा ऑर्डर है, ये ऑर्डर है हमारा तैंतालीस हज़ार का। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक जो हमारा हाई वैल्यू का प्रोडक्ट है इसको अलग कार्ट में डालेंगे, इसको अलग कार्ट में, जैसे कि मैंने ऐड टू कार्ट कर लिया, सेम वही प्रोसेस है जैसे मैंने छोटे वाले को किया था। लेकिन एक कार्ट करने के बाद आपको क्या करना है, अपने अकाउंट को, बायर के अकाउंट को लॉग आउट करवा देना है, लॉग इन करवा देना है। उसके बाद जो बचे हुए प्रोडक्ट है उनको एक एक करके मार्केट में दोबारा सर्च करवा के उनका एक नया कार्ट बनवा देना है। वही अपने एक्सेल शीट पे जाओ, जल्दी जल्दी वही काम करो, अपने इन लिंक्स को कॉपी करो, कॉपी एंड यहाँ पे किया हमने पेस्ट। ये हो गया हमारा ऐड टू कार्ट। तो ये क्या हुआ हमारा, जो ये वाला ऑर्डर वैल्यू था सैंतालीस तैंतालीस हज़ार का, ये भी हमारा ऑर्डर बन गया। लेकिन इसके लिए क्या किया हमने, दो कार्ट बनाए। दो कार्ट के लिए मैं व्यू ऑल कार्ट दिखा देता हूँ कैसे बनाए। ये देखिए, एक कार्ट तो हमने बनाया चौबीस एक सौ अट्ठाईस का और एक बनाया उन्नीस दो सौ चौबीस का। अब जब आप इन दोनों का टोटल करेंगे तो इन दोनों का टोटल करके देख लेना आप, सेम अमाउंट आएगा। मैं एक मिनट कैलकुलेट करके भी दिखा देता हूँ आपको। ये हमने कैलकुलेटर खोला और जो पहला अमाउंट है हमारा चौबीस एक सौ अट्ठाईस पॉइंट दस, चौबीस एक सौ अट्ठाईस पॉइंट दस प्लस जो है हमारा सेकंड है उन्नीस दो सौ चौदह पॉइंट चौबीस, उन्नीस दो सौ चौदह पॉइंट चौबीस और इनका टोटल हम देखते हैं तो तैंतालीस तीन सौ बयालीस पॉइंट चौंतीस और हमारे जो कार्ट की वैल्यू थी वो कितनी थी, तैंतालीस तीन सौ बयालीस पॉइंट चौबीस। तो ये हो गया हमारा सेम कार्ट, इस ऑर्डर का भी हमारा बन गया, इसमें हमें एल वन की जरूरत नहीं पड़ी। तो इस तरह से होता है मल्टी ऑर्डर्स की हमें कैसे परचेजिंग करानी होती है। हाँ, ये जब हमारे दो कार्ट हो जाते हैं अलग अलग, अब दो कार्ट इसको कैसे बनाना है इसमें ध्यान रखना, एक प्रोडक्ट को पहले कार्ट कर लेना आपको इस वाले को, उसके बाद क्या करना है बायर के अकाउंट को लॉग आउट करना है, लॉग इन करना है, लॉग आउट लॉग इन करने के बाद फिर दोबारा से आप इस वाले फ्रेश कार्ट को दोबारा से बनाएंगे। तो ये पूरा टॉपिक था कैसे multi order in one cart करना है, direct purchasing through link कैसे किया जाता है, ये तो ये होता है पूरा प्रोसेस। आई होप ये चैप्टर समझ आया होगा, क्लियर हुआ होगा। कोई भी डाउट क्वेरी होगी आपको नंबर दिया गया, उस नंबर पर व्हाट्सएप करके क्लियर कीजिएगा, क्योंकि ये सबसे मेन चैप्टर होता है हमारा direct purchasing through a link का।